Welcome to garden fresh. Friends, आज मैं बात करने वाली हूँ Nasturtium Plant के बारे में। आप जैसा देख रहे होंगे, सेम प्लांट है, लेकिन ग्रोथ में कितना ज़्यादा फ़र्क है, क्योंकि एक प्लांट मेरा गमले में है और एक प्लांट ज़मीन में है। ज़मीन में मैं जानबूझकर नहीं लगाई थी। पिछले साल जो मैं प्लांट लगाई थी उसके बीज गिर के नीचे अपने आप से मेरे पाँच छः प्लांट निकल गए थे। तो दो प्लांट मैं गमले में लगाई, उसके बाद मेरे पास खाली गमले नहीं थे तो वो मैं ज़मीन में ही छोड़ दी उस प्लांट को। और आप अब उसकी ग्रोथ देखिए। गमले में मैंने बहुत सारा फर्टिलाइज़र और पता नहीं क्या क्या न्यूट्रिशन के लिए उसमें डाला था, और जो ज़मीन में प्लांट है उसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला, कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं। उसमें सिंपल गार्डन सॉइल ही है जो जनरली ज़मीन में रहता है मिट्टी, और काऊ डंग डाला था उसमें, और बस वही दो चीज़ से उसमें ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है। मैं तो जब देखी तो मुझे लगा कि मैं गमले में प्लांट को लगाती ही क्यों थी, हमेशा इसको ज़मीन में ही छोड़ना था। ज़मीन में ये इतना ज़्यादा फ्लावरिंग भी कर रहा है, गमले में तो फ्लावरिंग होती है गमले में भी, लेकिन बहुत कम। और ज़मीन में इतना ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है। और देख रहे होंगे इसकी वेल, इसकी जो बेल है मेरे सामने ग्रिल लगा हुआ है, उसको पकड़ के अपने आप ऊपर की तरफ जा रही है। मतलब देख के मैं इतनी ज़्यादा खुश हो गई, इतनी ज़्यादा खुश हो गई कि मत पूछिए। आज मुझे पहले पता होता कि ज़मीन में इसकी ग्रोथ इतनी ज़्यादा होती है तो मैं कभी गमले में लगाती ही नहीं। और फ्रेंड्स, तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि Nasturtium का प्लांट जब भी आप लगाएं, या तो बहुत बड़े साइज़ का गमला लें या फिर आप ज़मीन में ही लगा दें, उससे इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और ये फ्लावरिंग भी बहुत ज़्यादा करेगा। और फ्लावरिंग ज़्यादा करेगा तो इसके बीज तैयार हो जाएंगे आपके पास बहुत सारे, और एक बार आप लगा दिए तो कभी आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक से बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाते हैं इसमें। बस दो ही कलर हैं, ऑरेंज और येलो। और भी कलर आते होंगे लेकिन मेरे पास नहीं है। तो आप देख रहे होंगे मिक्स करके लगाने से ये ज़्यादा अच्छा लगता है। ऑरेंज और येलो का जो फ्लावरिंग होती है तो बहुत अच्छा लगता है देखने में। ये अपने आप ही एक्सपेरिमेंट हो गया। अगर मेरे पास गमले खाली होते तो शायद मैं उसको भी निकाल के गमले में लगा देती, लेकिन गमले खाली नहीं थे इसलिए इसको मैंने ज़मीन में छोड़ा और फिर रिज़ल्ट ये मिला। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe करना ना भूलें। Thank you.